बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to zofya ka kitchen 3.0। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, सेहतमंद होंगे और तंदुरुस्त होंगे। तो आज की वीडियो बहुत स्पेशल है क्योंकि आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं chicken wraps, जो कि बहुत यमी और बहुत क्रिस्पी हैं। तो चलिए चल के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसके देखेंगे Ingredients के इसके अंदर जाता क्या क्या है इसकी फिलिंग में। तो जी यहाँ पर सबसे पहले है जी black pepper, red chilli, turmeric और सॉल्ट। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर है जी गार्लिक चॉप किया हुआ, गरम मसाला है, चाट मसाला है, धनिया है, उसके बाद सूखा धनिया जो होता है वो, और साथ में है ज़ीरा, और साथ में है चॉप किए हुए ऑनियन। तो सबसे पहले आपने करना क्या है कि आपने मसाला रेडी करना है। तो उसके लिए आपने आपको चाहिए वन टेबल स्पून ऑयल, और इसके अंदर हम डालेंगे चॉप किया हुआ गार्लिक, मतलब कि चॉप किया हुआ जो लहसुन होता है वो, और इसको आपने हल्का सा लाइट सा ब्राउन करना है। जैसे ही लाइट सा ब्राउन हो जाएगा हम इसके अंदर chicken डाल देंगे। Chicken की यहाँ पर बोनलेस chicken भी आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन इसको थोड़ा सा ज़रा और मज़ेदार बनाने के लिए हमने यहाँ पर chicken बोन्स भी ऐड की हैं, विद बोन जो होता है वो हड्डी वाला गोश्त। ओके जी, उसके बाद हम इसके ऊपर सारे dry spices ऐड करेंगे, जिसके अंदर हल्दी है, काली मिर्च है। उसके बाद हम इसके अंदर नमक ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह से भूनेंगे तब तक जब तक कि ये थोड़ा सा ज़रा इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। नेक्स्ट हमने क्या करना है, इसके अंदर हल्का सा पानी का छींटा देना है ताकि हमारे जो मसाले हैं वो जल ना जाएं। इसके ऊपर हम इसके अंदर ऐड करेंगे गरम मसाला। गरम मसाला ऐड करने के बाद इसको हल्का सा थोड़ी देर दो मिनट के लिए ज़रा फ्राई करेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर तकरीबन आधा कप पानी डाल के या आधे कप से भी बहुत थोड़ा सा नीचे वाला पोर्शन जो है वो पानी का डाल के इसको ढक कर रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए, ताकि हमारा जो chicken है वो अच्छी तरह से कुक हो जाए। आफ्टर फिफ्टीन मिनट्स हमारा chicken जो है वो अच्छी तरह से कुक हो चुका है, लेकिन पानी अभी भी इसके अंदर मौजूद है, आप देख रहे हैं। तो हमने इसका शोरबा नहीं बनाना, हमने इसका मसाला बनाना है। अब हमने इसके अंदर यहाँ पर ऐड कर लीजिए boiled potato, मतलब कि उबले हुए आलू। उबले हुए आलू अगर आप ऐड करना चाहें तो कर लें, नहीं लेकिन इसकी जगह पे आप सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट हम इसके अंदर ऐड करेंगे क्रीम, और ये है वन टेबल स्पून, ये बाज़ार की क्रीम है। उसके बाद आपने इसको अच्छी तरह से ज़रा इन सारे चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे ज़ीरा और धनिया पाउडर, और साथ में जाएगा इसके अंदर चाट मसाला। ये सब चीज़ें ऐड करने के बाद अब आपने इसको थोड़ी देर के लिए ज़रा फ्राई करना है आलूओं के साथ, बॉयल जो हमने अंदर पोटैटो अंदर ऐड किए हैं। आप इसकी जगह पे कैबेज ऐड कर सकते हैं, बंद गोभी, गाजरें ऐड कर सकते हैं, कॉर्न ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हमने इसके ऊपर प्याज डाल देने हैं कुछ इस तरह से, और इसको रख देना है दम पे दस मिनट के लिए लो फ्लेम पे। एंड आफ्टर टेन मिनट्स हमारी जो मज़ेदार सी फिलिंग है वो हो चुकी है रेडी, बहुत ज़बरदस्त। अब हम इसको डिश आउट करेंगे और डिश आउट करने के बाद इसको हम ज़रा ठंडा होने के लिए रख देंगे एक साइड पे, ताकि हमारे हाथ जल ना जाएं हमने जब इसके रैप्स बनाने हैं।
अच्छा जी, अब यहाँ पर हमने ले लीजिए घर की जो बनी हुई रोटी होती है, मैदे की नहीं है, गंदम की रोटी है। इसके ऊपर हमने सबसे पहले लगानी है इमली की चटनी। इमली की चटनी ऐड करने के बाद अब हम इसके ऊपर लगाएंगे हमारी जो फिलिंग है। आप इसको आलूओं के साथ भी बना सकते हैं, वेजेस के साथ भी बना सकते हैं और अगर आप इसको chicken, मटन, बीफ जो भी आपको पसंद है आप उसके साथ बना सकते हैं। इसके ऊपर हम रखेंगे कैबेज, मतलब कि बंद गोभी की स्लाइसेस। उसके बाद हम इसके ऊपर रखेंगे टमाटर की दो पीस और इसको इस तरह से हम बंद कर देंगे और ये हमारा जो chicken wrap है वो एक हो चुका है रेडी। इसी तरह से हमने दूसरा chicken wrap रेडी करना है। इसको आप अगर ये इस अभी हमने इसको थोड़ा सा ज़रा क्रिस्पीनेस इसको देनी है तो हमने इसके अंदर यहाँ पर प्लेस कर देनी है हमारे टूथपिक। टूथपिक अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो जो शाशलिक स्टिक्स होती हैं उनको थोड़ा सा तोड़ ताड़ के तो आप उसको उसको भी इसके अंदर इस तरह से प्लेस कर सकते हैं। यहाँ पर रैप्स हो चुके हैं रेडी। अभी देखने में इतने मज़ेदार लग रहे हैं। उसके बाद जब हम इसको हल्के से butter के अंदर फ्राई करेंगे, थोड़ा सा इनको ज़रा ब्राउन सा टेक्सचर इनका होगा कुछ इस तरह का, तो ये और भी यमी हो जाएंगे और और भी खाने में मज़ा आएगा। जैसे ही हल्का सा ब्राउन सा हो जाए, दोनों साइड्स इस तरह की हो जाए, साथ ही हम इसको डिश आउट करेंगे, निकाल लेंगे और निकालने के बाद फिर हम इसको रैप करेंगे इन butter पेपर। बस इतना सा काम था और हमारी chicken wraps हो चुकी है रेडी। ज़बरदस्त किस्म के आप इसको घर में ट्राई कीजिए, बनाइए, दूसरों को भी खिलाइए, ख़ुद भी खाइए और अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिए। मुझे और मेरी मम्मा को अपनी दुआ में याद रखिएगा। Thank you so much for watching और अपना मैं अपना जो फीडबैक है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा कि आपने ये chicken wraps ट्राई किए तो कैसे बने और आपको ये वीडियो कैसी लगी और अगर आपको कुछ और अच्छी अच्छी रेसिपीज़ चाहिए तो वो भी आप कमेंट्स कर सकते हैं। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।